Hi friends, welcome back to my YouTube channel. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मूंग दाल की रेसिपी। फ्रेंड्स, वैसे तो ये मूंग दाल की रेसिपी काफ़ी हेल्दी होती है, लेकिन आज हम इसको और भी ज़्यादा हेल्दी बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी बनाना। मूंग दाल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने सबसे पहले ली है आधे कटोरी मूंग दाल। ये धुली हुई मूंग दाल है। और उसके बाद मैंने ली है एक गाजर, उसको मैंने छील करके काट लिया है। और मैंने ली है दो प्याज मीडियम साइज़ की, उसको भी मैंने काट लिया है। लहसुन छः से सात कलियाँ हैं, उसको भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है। थोड़ा सा पालक लिया है और एक टमाटर। इनको हमने बहुत ही रफली काटा है, बहुत फाइन हमने नहीं काटा है कुछ भी। तो अभी हम इसको साइड करते हैं। दाल को पहले आप अच्छे से वॉश कर लें। वॉश करने के बाद आप कुछ देख सकते हैं, दाल अच्छे से बहुत हमने वॉश कर ली है। अब हम एक कुकर लेंगे और कुकर के अंदर ये दाल डाल देंगे। दाल के बाद इसमें हम पालक डालेंगे, टमाटर भी डाल देंगे यहीं पर, गाजर भी डाल देंगे, प्याज भी डाल देंगे और इसी के साथ में हम ये लहसुन भी डाल देंगे। फ्रेंड्स, कोई सी भी दाल अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो दाल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अब थोड़े से मसाले डालेंगे। मैं आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। पानी डालेंगे। और इसको गैस पर रखेंगे पकने। अब मैंने ये कुकर गैस पर रख दिया है। इसमें हम दो या तीन सीटी आने देंगे, उसके बाद हम गैस ऑफ़ कर देंगे। दो सीटी आ चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसको प्रेशर निकलने तक ठंडा होने देंगे। अब हमारे कुकर में से सारा प्रेशर निकल चुका है और कुकर को हम खोल लेंगे। खोल के हम देखेंगे दाल हमारी अच्छे से गल चुकी है या नहीं। वाह, दाल तो हमारी बहुत ही बढ़िया तरीके से गल चुकी है और हमने जो इसमें सब्ज़ी ऐड करी थी वो भी अच्छे से गल चुकी है। फिर आपको दाल को इस तरीके से घुमाना है जिससे कि इसमें हमने जो सब्ज़ी डाली थी वो अच्छे से घुट जाए। और फिर आप गैस पर रखें एक कटोरी या कुछ भी आप रख सकते हैं जिसमें आप छोंक लगाते हैं। मैंने छोंक के लिए ये अलग से ले रखा है। इसमें हम डालेंगे देसी घी। फ्रेंड्स, दाल आप देसी घी में ही छोंकें क्योंकि उससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। फिर उसके बाद घी को अच्छे से गर्म होने देंगे।
और जब हमारा घी अच्छे से गर्म हो जाएगा, तब हम इसमें डालेंगे हींग। फ्रेंड्स, दाल में हींग का अलग ही फ्लेवर आता है, बहुत ही टेस्टी लगती है दाल। और उसी के साथ में हम डाल देंगे जीरा। जीरे को भी अच्छे से चटकने देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। फ्रेंड्स, आप चाहें तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पर लाल मिर्च ही डाल रही हूँ। और थोड़ा सा डालेंगे धनिया पाउडर और फिर इसको कुकर में डाल देंगे और डाल करके कुकर का ढक्कन ढक देंगे ऊपर से। इससे क्या होगा, जो हमने छोंक बनाया है उसकी स्मेल सारी बाहर नहीं निकलेगी, हमारी दाल में अच्छे से मिक्स हो जाएगी। और दाल हमारी बन चुकी है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया फ्रेंड्स आप डंडियों सहित डालें, क्योंकि डंडियों में ही खुशबू होती है, पत्तियों में इतनी
I hope ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो इस रेसिपी को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।